नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है चरणप्रीत, आप देख रहे हैं Automation Training Hindi। आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे PID Controller के बारे में कि जो ये PID Controller होते हैं ये क्या होते हैं और इंडस्ट्री में इनका इस्तेमाल कहाँ पे किया जाता है, क्यों इनकी ज़रूरत पड़ती है और कैसे इनको यूज़ करते हैं, इसके बारे में बात करेंगे। देखिए, इंडस्ट्री के अंदर जो PID Controller है वो आपको इस तरीके से एक स्टैंडर्ड कंट्रोलर इस तरीके से आता है, ये देखने को मिल जाएगा। इस कंट्रोलर के पीछे इस तरीके से टर्मिनल रहते हैं जहाँ पे हम अपने सेंसर वगैरह कनेक्ट करते हैं और हमारी कंट्रोलिंग की वायरिंग कनेक्ट रहती है। दूसरा, PID Controlling हम पीएलसी की सहायता से कर सकते हैं। पीएलसी के अंदर एक PID इंस्ट्रक्शन होता है, उस इंस्ट्रक्शन को प्रोग्राम करके हम PID Controlling कर सकते हैं। तो इंडस्ट्री के अंदर PID Controlling करने के दो मेथड हैं। एक तो आप पीएलसी की सहायता से अपनी PID Controlling कर सकते हो, दूसरा आपके पास स्टैंडर्ड PID Controller आते हैं, प्रोडक्ट आते हैं, उनको उन कंट्रोलर को यूज़ करके आप उनको प्रोग्राम करके अपनी PID Controlling कर सकते हो। अब ये PID Controlling होती क्या है और इसकी जरूरत क्यों पड़ती है उसके बारे में बात करते हैं। देखिए, जो PID है इसके अंदर तीन लेटर हैं, PID। जो P स्टैंड करता है वो करता है proportional, I for integral, D for derivative. तो जो PID है इसकी फॉर्म होती है, इसकी फुल फॉर्म होती है प्रोपोर्शनल इंटीग्रल डेरिवेटिव। इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? Proportional integral derivative. अब जरा ये समझते हैं कि इस PID Controlling की जरूरत क्या है और इसको कैसे करते हैं। तो देखिए, इंडस्ट्री के अंदर जो कंट्रोलिंग के मेथड हैं, जनरली वो दो टाइप की कंट्रोलिंग हम इंडस्ट्री के अंदर करते हैं। एक होती है हमारी ऑन ऑफ कंट्रोल और दूसरा होता है हमारा PID कंट्रोल। अब ये क्या होता है थोड़ा सा इसके बारे में समझते हैं तो आपको PID और ज़्यादा समझ में आएगा। देखिए, ऑन ऑफ कंट्रोल एक तरीके का कंट्रोलिंग मेथड है जिसके अंदर हमारा जो सेट पॉइंट है उसको अचीव करने के लिए हम जो डिवाइसेस हैं उसको ऑन ऑफ करते हैं। फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊं कि मान लीजिए मेरे को एक रूम है, उस रूम का टेम्परेचर मेरे को 50 डिग्री अचीव करना है। कितना अचीव करना है? 50 डिग्री अचीव करना है। तो यहाँ पे टेम्परेचर अचीव करने के लिए 50 डिग्री करने के लिए मेरे को क्या यूज़ करने पड़ेंगे? हीटर यूज़ करने पड़ेंगे। इस रूम के अंदर मेरे को हीटर लगाने पड़ेंगे। इस हीटर को, इस हीटर का टेम्परेचर मापने के लिए एक सेंसर लगाना पड़ेगा और उस सेंसर को मेरे को एक कंट्रोलर के साथ अटैच करना पड़ेगा। वो जो सेंसर है कंट्रोलर को फीडबैक देगा और वो जो कंट्रोलर है फिर रूम का करंट टेम्परेचर बताएगा। अब ये जो हीटर है मैं किसी कॉन्टैक्टर या रिले की सहायता से ऑन ऑफ कर सकता हूं। तो मैं क्या करूंगा, कंट्रोलर की सहायता से इन हीटरों को ऑन कर दूंगा और जैसे ही हीटर ऑन होंगे तो रूम के अंदर हीट बढ़नी स्टार्ट हो जाएगी। जैसे ही टेम्परेचर 50 डिग्री पहुंचेगा कंट्रोलर के पास सेंसर से फीडबैक आएगा और कंट्रोलर जो है 50 डिग्री पहुंचते ही हीटर को ऑफ कर देगा। तो यहाँ पे जो मेरी रिक्वायरमेंट थी 50 डिग्री टेम्परेचर को अचीव करने की, वो हीटर को मैंने ऑन ऑफ के द्वारा अचीव कर लिया। आपने यही एप्लीकेशन घरों के अंदर जो एसी लगे रहते हैं, एसी के अंदर देखा होगा, आप एसी के अंदर अपना 24 डिग्री टेम्परेचर सेट कर देते हो, आपका एसी का कंप्रेसर ऑन हो जाता है। जैसे ही आपका रूम का टेम्परेचर 24 डिग्री पहुँचता है, आपका जो एसी का कंप्रेसर है वो ऑफ हो जाता है। जैसे ही टेम्परेचर बढ़ता है फिर से कंप्रेसर ऑन हो जाता है, टेम्परेचर डाउन होता है फिर से कंप्रेसर ऑफ हो जाता है। आप घरों में जो प्रेस यूज़ करते हैं उस प्रेस के अंदर आप एक टेम्परेचर सेट कर देते हैं, जैसे ही प्रेस ऑन होती है और वो टेम्परेचर अचीव होता है, प्रेस आपकी कट ऑफ हो जाती है, बंद हो जाती है। जैसे ही प्रेस का टेम्परेचर डाउन जाता है फिर से जो प्रेस का एलिमेंट है वो ऑन हो जाता है। तो ये सारी जो कंट्रोलिंग है ये क्या है, ऑन ऑफ कंट्रोलिंग है। गीजर हम घरों के अंदर यूज़ करते हैं पानी गर्म करने के लिए, उसमें भी एक सेट पॉइंट रहता है। आपने 40 डिग्री पे उसको सेट कर दिया तो आपका पानी जैसे ही 40 डिग्री पे गर्म हो जाता है तो आपके गीजर के जो हीटर है वो ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाते हैं। जैसे ही ठंडा पानी आता है, टेम्परेचर डाउन होता है, वैसे ही हीटर फिर से ऑन हो जाते हैं। तो ये सारी कुछ जो कंट्रोलिंग है वो कैसे हो रही है, ऑन ऑफ के द्वारा हो रही है। आपको टेम्परेचर को कम करना है तो भी आप ऑन ऑफ कर रहे हो किसी डिवाइस को, आपको टेम्परेचर को बढ़ाना है तो भी आप हीटर को ऑन ऑफ कर रहे हो। तो आप जो आपका जो सेट पॉइंट है, आपका जो टारगेट है, उसको ऑन ऑफ दवा ऑन ऑफ के द्वारा अचीव करते हो किसी भी हीटर को, कंप्रेसर को, या जो भी आपकी एप्लीकेशन है उसको अचीव करने के लिए। ये आपका हर एक केस में हो सकता है, ऐसा नहीं कि सिर्फ टेम्परेचर, आप प्रेशर के लिए भी आपके पास ऐसा हो सकता है, फ्लो के लिए भी हो सकता है। आपको एक प्रेशर अचीव करना है, आप पंप को चलाओगे, प्रेशर बनेगा, पंप बंद हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही आपका फ्लो के लिए हो सकता है, ह्यूमिडिटी के लिए हो सकता है, कोई भी जो आपका पैरामीटर है उसके लिए आपकी ऑन ऑफ कंट्रोलिंग इस्तेमाल की जा सकती है। ये बहुत ही सिंपलेस्ट मेथड रहता है किसी भी डिवाइस को कंट्रोल करने का और अपने टारगेट को अचीव करने का। अब दूसरा जो देखते हैं PID control. PID control क्या होता है, इसके अंदर किसी भी डिवाइस को हम ऑन ऑफ नहीं करते, बल्कि उसको हम रेगुलेट करते हैं। हम जो उसका करंट टेम्परेचर चल रहा है, अभी जो करंट का जो सेट पॉइंट है उसको मॉनिटर करते हुए जो अपनी आउटपुट है उसको रेगुलेट करते हैं, उस आउटपुट को कम ज़्यादा करते हैं, टोटली ऑन ऑफ नहीं करते, जीरो से हंड्रेड परसेंट के बीच में नहीं लेके जाते, बल्कि उसको विद रिस्पेक्ट टू जो हमारी करंट सिचुएशन है, जो हमारा करंट में टेम्परेचर है, उसको मॉनिटर करते हुए उसकी जो पावर है उसको बढ़ाते हैं। अभी देखिए जो ऑन ऑफ कंट्रोल था इसके अंदर आपकी दो ही कंडीशन थी, इसको मैं आपको एक एग्जांपल से और समझाता हूँ। अभी देखिए मेरे पास एक ये फर्नेस है, मेरे को इस फर्नेस के अंदर 1300 डिग्री टेम्परेचर मेंटेन करना है। क्या करना है मेरे को इस फर्नेस के अंदर 1300 डिग्री टेम्परेचर मेंटेन करना है। तो सबसे पहले तो मैं 1300 डिग्री टेम्परेचर अचीव करने के लिए इसके अंदर हीटर लगाऊँगा।
और इन हीटर को किसी कॉन्टैक्टर की सहायता से ऑन कर दूँगा। किसी कॉन्टैक्टर की सहायता से क्या कर दूँगा, ऑन कर दूँगा। और यहाँ पे जो टेम्परेचर है इसको मेजर करने के लिए एक सेंसर लगाऊँगा और इस सेंसर से जो फीडबैक आएगा उस टेम्परेचर को देखने के लिए एक टेम्परेचर कंट्रोलर लगाऊँगा और इस सेंसर को इस टेम्परेचर कंट्रोलर के साथ कनेक्ट कर दूँगा। अब यहाँ पे सिस्टम क्या बनेगा, यहाँ पे सिस्टम ऐसा बनेगा कि आपके पास एक कॉन्टैक्टर होगा, उस कॉन्टैक्टर की सहायता से जो ये हीटर है वो ऑन होंगे और ये जो कॉन्टैक्टर है इस कंट्रोलर की सहायता से आपका कंट्रोल होगा और इस कंट्रोलर के ऊपर ये जो सेंसर है इससे फीडबैक जाएगा कि भी आपका करंट टेम्परेचर क्या चल रहा है। तो अब जब इनिशियली आप फर्नेस को ऑन करोगे तो आपका टेम्परेचर 1300 डिग्री तो होगा नहीं, 1300 डिग्री टेम्परेचर नहीं होगा तो आपको हीटर क्या करने पड़ेंगे, ऑन करने पड़ेंगे। तो जैसे ही आपके हीटर ऑन होंगे आपका जो टेम्परेचर है वो बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। अब ये टेम्परेचर तब तक बढ़ता रहेगा जब तक कि आपका 1300 डिग्री टेम्परेचर अचीव नहीं कर लेते। जैसे ही आप 1300 डिग्री टेम्परेचर को अचीव कर लोगे टेम्परेचर कंट्रोलर आपके हीटर को ऑफ कर देगा। जैसे ही आपका टेम्परेचर फिर से डाउन जाएगा टेम्परेचर कंट्रोलर फिर से हीटर को ऑन कर देगा और टेम्परेचर को 1300 डिग्री पहुंचाएगा। जैसे ही टेम्परेचर 1300 डिग्री से कम होगा, 1290, 1295 होगा, वैसे ही आपके हीटर जो है वो फिर से ऑन होंगे। तो ये जो ऑन ऑफ का साइकिल है ये कंटिन्यू ऑन ऑफ का साइकिल चलता रहेगा। आप अपने सेट पॉइंट को अचीव करने के लिए किसी भी डिवाइस को कंटिन्यूसली ऑन ऑफ करते रहोगे। अब इसके अंदर दिक्कत क्या आएगी, देखिए मान लीजिए मैंने इनिशियली स्टेज के अंदर हीटर को ऑन किया और हीटर जब 1300 डिग्री टेम्परेचर वहां पे पहुंच गया, हीटर आपके बंद हो गए। बट ये जो टेम्परेचर है या जो प्रेशर है या जो फ्लो है, ये जो क्वांटिटी है, इसके अंदर ऐसा नहीं होता कि मान लीजिए आपने 1300 डिग्री आपका अंदर चैम्बर का टेम्परेचर पहुंच गया और आपने हीटर जो है वो ऑफ कर दिए। अब ऐसा नहीं होगा कि टेम्परेचर आपका 1300 डिग्री पे ही खड़ा हो जाएगा, टेम्परेचर आपका अपने मैक्सिमम पीक पॉइंट तक जाएगा, फिर उसके बाद डाउन आना स्टार्ट होगा। तो हो सकता है कि आपका टेम्परेचर, आपने हीटर तो 1300 पे बंद कर दिए, बट जो आपका टेम्परेचर है वो 1305 डिग्री चला जाए। ऐसे ही जैसे ही टेम्परेचर ये ठंडा होगा, ये टेम्परेचर डाउन आएगा, तो आपके हीटर फिर से ऑन होंगे। मान लीजिए ये 1300 डिग्री पे आपने फिर से हीटर ऑन कर दिए, तो अब 1300 डिग्री जैसे ही पहुंचा, आपने फिर से हीटर ऑन किए, तो आपका टेम्परेचर एकदम से नहीं बढ़ेगा। पहले जैसे वो डाउन जा रहा था उतना डाउन जाएगा, फिर उसके बाद वो ऊपर बढ़ना स्टार्ट होगा। तो हो सकता है कि इस प्रक्रिया के अंदर आपका जो टेम्परेचर है वो बारह सौ पचानवे चला जाए। तो आपका जो टेम्परेचर है वो 1350 से बारह सौ पचानवे के बीच में हमेशा फ्लक्चुएट, फ्लक्चुएट करता रहेगा। कभी 1302 हो सकता है, 1301 हो सकता है, बारह सौ पचानवे, छियानवे, सत्तानवे, मतलब आपका जो टेम्परेचर कभी भी आपको 1300 डिग्री फिक्स नहीं मिल सकता। अगर आपकी रिक्वायरमेंट फिक्स 1300 डिग्री को अचीव करने की है कि आपको हमेशा चैम्बर के अंदर टेम्परेचर कितना चाहिए, 1300 डिग्री चाहिए, तो आपका जो ऑन ऑफ कंट्रोल है वो आपका फेल कर जाएगा। क्यों? क्योंकि इसके अंदर आपको एक टॉलरेंस मिल रहा है, एक बैंड मिल रहा है कि विद इन प्लस माइनस पाँच डिग्री आप टेम्परेचर को कंट्रोल कर पा रहे हो। आप मेंटेन तो करना चाहते हो 1300 डिग्री, बट आपका टेम्परेचर बारह सौ भी चला जाता है और मैक्सिमम साइड 1305 भी चला जाता है। ये सब कुछ किसके कारण हो रहा है? क्योंकि आपने जो हीटर की कंट्रोलिंग के लिए मेथड यूज़ किया है, वो on off control method use किया है। तो इस सिचुएशन में आपकी जो एप्लीकेशन है, वो सस्टेन ही नहीं कर पाएगी, आपकी एप्लीकेशन फेल कर जाएगी। अब अगर यहाँ पे आपको 1300 डिग्री फिक्स अचीव करना है, आप चाहते हो कि आपका टेम्परेचर हमेशा 1300 डिग्री चाहिए चाहिए आपको तो आपको ऑन ऑफ कंट्रोल की जगह PID control यूज़ करना पड़ेगा। यहाँ पे आता है PID control इस्तेमाल करने के लिए कि PID कंट्रोल आपको अपनी एप्लीकेशन के लिए लगाना पड़ेगा। अब PID कंट्रोल ऐसा क्या करेगा कि वो फिक्स 1300 डिग्री को अचीव कर देगा, ये बात देखने वाली है। तो आइए इस चीज़ को समझते हैं। देखिए PID कंट्रोल के अंदर सेम मैकेनिज्म रहेगा, आपके पास सेम फर्नेस रहेगी, आपको सेम 1300 डिग्री टेम्परेचर की रिक्वायरमेंट रहेगी, आपके पास सेम तरीके से एक सेंसर रहेगा, एक PID controller रहेगा। आपके पास क्या रहेगा? PID controller रहेगा। इस PID controller को आप सेंसर के साथ कनेक्ट करोगे और आपका जो कंट्रोल टेम्परेचर है वो PID controller के अंदर आप कितना सेट करोगे? 1300 डिग्री उसको सेट करोगे। अब PID कंट्रोल क्या करेगा? जो हीटर है इनको ऑन ऑफ नहीं करेगा, उसके अंदर आप पैरामीटर सेट करोगे, वो फीडबैक लेगा यहाँ से कि अभी आपका करंट टेम्परेचर कितना चल रहा है। मान लीजिए आपने इनिशियली फर्नेस को ऑन किया और आपका टेम्परेचर 40 डिग्री था, आपका टेम्परेचर कितना था? 40 डिग्री था आपने जब फर्नेस को ऑन किया। तो यहाँ से जो ये सेंसर है ये फीडबैक देगा इस कंट्रोलर को कि अभी जो प्रेजेंट टेम्परेचर है वो 40 डिग्री है, बट आपने सेट कितना कर रखा है? 1300 डिग्री सेट कर रखा है। तो PID कंट्रोल अपने पैरामीटर के बेस पे कैलकुलेट करेगा कि जो सेट पॉइंट है 1300 डिग्री और जो अभी करंट टेम्परेचर है 40 डिग्री, इसके अंदर बहुत ज्यादा गैप है, तो वो हीटर को क्या कर देगा? फुल पावर के साथ ऑन कर देगा। हीटर को क्या कर देगा? फुल पावर के साथ ऑन कर देगा। तो आपका जो टेम्परेचर है वो बहुत तेजी के साथ बढ़ना स्टार्ट होगा। अब जैसे ही ये जो PID controller है ये देखेगा कि आपका टेम्परेचर 1300 डिग्री के पास पहुँच गया है, तो ये हीटर को ऑफ नहीं करेगा, ये हीटर को ऑफ नहीं करेगा, बिल्कुल ऑफ नहीं करेगा, बिल्कुल जीरो नहीं करेगा, बंद नहीं करेगा, बल्कि हीटर की जो पावर है उस पावर को कम कर देगा। उस पावर को कम करने से क्या होगा, जो हीटर की हीटिंग की कैपेसिटी है वो कम हो जाएगी और आपका जो टेम्परेचर है वो फिक्स 1300 डिग्री पे सस्टेन हो जाएगा। तो PID कंट्रोल क्या करता है? PID control कंटिन्यूअस मॉनिटरिंग करता है और जो सिस्टम आप कंट्रोल करना चाह रहे हो उसकी पावर को कम ज्यादा करके एक फिक्स आपको जो टारगेट है, जो सेट पॉइंट है, उसको अचीव कराता है। ऐसा ही एक एग्जांपल आप एसी का ही देख सकते हो। अभी जो मैंने आपको एसी का एक एग्जांपल बताया उसके अंदर हम जो नॉर्मल एसी यूज करते हैं वो एग्जांपल था, बट आजकल घरों में आपने देखा होगा आपके पास इन्वर्टर टाइप के एसी भी आते हैं। इन्वर्टर टाइप एसी के अंदर क्या होता है कि आपने सेट पॉइंट कर दिया 24, अब उसके अंदर क्या होता है, उसके अंदर जो आपका कंप्रेसर है वो बिल्कुल बंद नहीं होता, उसके अंदर आपकी जो कंप्रेसर की स्पीड है उसको वो कंट्रोल करता है। जैसे ही आपका टेम्परेचर, मान लीजिए आपने इनिशियली रूम को एसी में ऑन किया और आपको जो रूम का टेम्परेचर है वो 40 डिग्री पहुँचा हुआ है, तो जो कंप्रेसर है वो फुल पावर के साथ चलेगा। और आपने जो एसी के अंदर टेम्परेचर है उसको 24 डिग्री सेट कर रखा है, तो जैसे जैसे टेम्परेचर आपका डाउन आएगा, आपका टेम्परेचर 24 के पास आएगा, तो जो एसी का कंप्रेसर है वो बंद नहीं होगा, बल्कि उसके आरपीएम कम हो जाएँगे। आरपीएम कम होने से क्या होगा, उसकी कूलिंग की कैपेसिटी कम हो जाएगी। कूलिंग की कैपेसिटी कम होगी तो आपका टेम्परेचर 24 डिग्री पे सस्टेन कर जाएगा। तो इसी तरीके से हमारे PID के अंदर भी रहता है। PID के अंदर हम जहाँ पे हमें एक फिक्स सेट पॉइंट को अचीव करने की रिक्वायरमेंट है कि हमारे पास कोई टॉलरेंस है ही नहीं, चाहे वो आपकी रिक्वायरमेंट टेम्परेचर की है, चाहे वो रिक्वायरमेंट प्रेशर की है, चाहे वो फ्लो की है, चाहे वो ह्यूमिडिटी की है, चाहे वो लेवल की है, चाहे वो किसी भी चीज़ की आपकी रिक्वायरमेंट है, आपको रिक्वायरमेंट है कि आपको एक फिक्स पॉइंट को अचीव करना है, तो आप PID कंट्रोल का इस्तेमाल करोगे। PID कंट्रोल क्या करता है, पावर को रेगुलेट करता है, टोटली ऑन ऑफ फंक्शन पे काम नहीं करता, जो एज यूजुअल हमारा ऑन ऑफ कंट्रोल काम करता है। इस वजह से हम PID कंट्रोल की सहायता से एक फिक्स टारगेट पॉइंट को अचीव कर पाते हैं। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि PID कंट्रोल कहाँ पे लगाया जाता है। PID कंट्रोल वहाँ पे लगाया जाता है जहाँ पे हमें एक फिक्स सेट पॉइंट को अचीव करने की जरूरत होती है। अब ये सब कुछ PID कंट्रोल कैसे करता है उसके बारे में समझते हैं कि PID कंट्रोल के अंदर क्या फंक्शनिंग चलती है कि वो एक सेट पॉइंट को अचीव कर लेता है। देखिए, जो PID कंट्रोल है ये कंटिन्यूसली जो आपकी आउटपुट है उसको मॉनिटर करता रहता है और सेट पॉइंट जो आपने सेट पॉइंट है उसके विद रिस्पेक्ट उसका ही रेफरेंस लेता है। The PID control is to control the output by continuously proportional calculation to compensate for the change in the system. When the process value is close to the set value, PID control will adjust the output by percentage to reach a stable temperature situation. जो मैं अभी आपको बात बता रहा था, जैसे मैंने एसी का एग्जांपल दिया कि आप PID कंट्रोल जब यूज करते हो तो वो कंटिन्यूअस जो आपकी प्रेजेंट वैल्यू है और जो सेट वैल्यू है उन दोनों को मॉनिटर करता रहता है, उन दोनों के बीच का डिफरेंस चेक करता रहता है कि आपका सेट पॉइंट इतना था, सेट पॉइंट आपका 40 था और आपका जो टेम्परेचर है अभी इतना है, उन दोनों के बीच में कितना डिफरेंस है, उस डिफरेंस के अकॉर्डिंग जो आउटपुट है उसकी पावर को कम ज्यादा करता है। जैसे जैसे वो डिफरेंस कम होता जाता है PID कंट्रोल पावर को कम कर देता है, जैसे जैसे वो डिफरेंस बढ़ता जाता है PID कंट्रोल आपके सिस्टम की पावर को बढ़ा देता है। ये आपका हीटर के केस में पावर हो सकता है, कंप्रेसर के केस में कूलिंग कर रहे हो तो आपके आरपीएम हो सकते हैं, फ्लो के केस में आपके पंप के आरपीएम हो सकते हैं कि आप किसी पंप के आरपीएम को कंट्रोल करके फ्लो या प्रेशर को अपना मेंटेन कर रहे हो। तो इस तरीके से PID कंट्रोल जो है वो काम करता है। ये कंटिन्यूसली सेट पॉइंट जो आपकी प्रेजेंट वैल्यू है और आपका जो सेट वैल्यू है उन दोनों को चेक करता रहता है और उन दोनों को चेक करके ये आपका जो एक फिक्स पॉइंट अचीव करके दे देता है। ठीक है, अब इसके अंदर जो ये तीन फंक्शन है पी I D, ये तीनों फंक्शन एक अलग-अलग फंक्शन परफॉर्म करते हैं जिनकी सहायता से जो ये फिक्स सेट पॉइंट है उसको अचीव किया जाता है। अब देखिए ये अलग-अलग एग्जाम्पल मैं आपको बता रहा हूँ कि जैसे आपके पास, अ, यहाँ पे सर्वो मोटर लिखा हुआ है, ये दूसरी पीपीटी इसको ऐड किया था, इसको इग्नोर कर देना। ठीक है, ये यहाँ पे जैसे, अ, आपने अलग-अलग एप्लीकेशन के एग्जाम्पल बताए, आप PID कंट्रोल को हीटिंग के लिए इस्तेमाल कर सकते हो, PID कंट्रोल से आप प्रेशर, फ्लो, लेवल, आपको जहाँ पे भी आपको फिक्स पॉइंट की एक रिक्वायरमेंट है वहाँ पे आप PID कंट्रोल लगा सकते हो, और PID कंट्रोल आप किसी PID controller की सहायता से कर सकते हो और पीएलसी की सहायता से कर सकते हो। पीएलसी के अंदर भी PID इंस्ट्रक्शन आती हैं। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि PID Controlling क्या होती है और कैसे आप इसको कर सकते हो। जहां पे भी आपको फिक्स पॉइंट अचीव करना है, चाहे वो प्रेशर, फ्लो कुछ भी है, उस केस में आप PID Controlling यूज करोगे और PID Controlling आप PID controller और पीएलसी दोनों की सहायता से आप कर सकते हो। अब ये जो PID कंट्रोल है, इसमें जैसे मैंने आपको बताया कि आपको लेवल मेंटेन करना है 80% या टेम्परेचर आपको अचीव करना है 1300 डिग्री, तो PID कंट्रोल आपका फॉर्म में आ जाता है, आपको PID controller की आपको जरूरत पड़ेगी, आपको PID कंट्रोल लगाना पड़ेगा। ठीक है, तो PID controller है ये फीडबैक बेस पे काम करता है, कैसे करता है आप जरा उसको समझते हैं। तो देखिए इसके अंदर जो सबसे पहला फंक्शन है पी, पी होता है प्रोपोर्शनल। ये जो है ये चेक करता है एरर को, एरर को चेक करता है मतलब कि जैसे मैंने अभी आपको बताया कि आपका पास एक एप्लीकेशन थी और मान लीजिए आपको 1300 डिग्री टेम्परेचर अचीव करना था, फर्नेस वाली एप्लीकेशन लेते हैं, और आपने जब फर्नेस को ऑन किया आपका टेम्परेचर 40 डिग्री था, तो यहाँ पे सबसे पहले प्रोपोर्शनल ब्लॉक जो है वो एक्टिवेट होगा, वो आपका जो सेट पॉइंट है और जो आपका प्रेजेंट वैल्यू है उस दोनों के बीच में डिफरेंस निकालेगा कि इनके बीच में कितना डिफरेंस है, और इस डिफरेंस के अकॉर्डिंग वो क्या करेगा, आपकी जो पावर है उसको बढ़ा देगा। अगर ये डिफरेंस ज़्यादा है तो ज़्यादा पावर के साथ ऑन करेगा, डिफरेंस कम है तो कम पावर के साथ ऑन करेगा। ठीक है, PID के अंदर P का क्या काम होता है, proportional block create an output signal proportional to the magnitude of the error signal, difference between the desired set point and the measured process value, जो अभी मैंने आपको बताया। ठीक है, अब उसके बाद रोल आता है इंटीग्रल का कि प्रोपोर्शनल जो है वो कैलकुलेट करता है कि आपका डिफरेंस कितना है, ज्यादा है या कम है, जो आपको सेट पॉइंट अचीव करना है उसके लिए। अब इंटीग्रल जो पार्ट है वो क्या करता है, इंटीग्रल ब्लॉक जो है, जो ये प्रोपोर्शनल की वैल्यू निकल के आई है, ठीक है, इसको क्या करता है, the integral block create an output proportional to the duration and magnitude of the error signal, कि जो प्रोपोर्शनल ब्लॉक ने आपको डिफरेंस निकाल के दिया था कम या ज्यादा जो भी वैल्यू आई थी, इंटीग्रल ब्लॉक क्या करेगा उसके अकॉर्डिंग, ठीक है, इंटीग्रल उसके अकॉर्डिंग क्या करेगा, एक आउटपुट को जनरेट कर देगा।
प्रोपोर्शनल ब्लॉक एरर को कैलकुलेट करेगा कि आपकी जो प्रेजेंट वैल्यू और जो करंट वैल्यू उसके बीच में कितना डिफरेंस है, उस डिफरेंस को कैलकुलेट करेगा और इंटीग्रल ब्लॉक उस डिफरेंस को एक्चुअल में फील्ड के अंदर एक आउटपुट सिग्नल में कन्वर्ट कर देगा कि आपको इतनी तेजी से अब आगे बढ़ना है या इतनी तेजी से डाउन आना है। ठीक है, अब डेरिवेटिव ब्लॉक क्या करेगा? डेरिवेटिव ब्लॉक करेगा एक आउटपुट सिग्नल को, ठीक है, कि इसका जो रेट है कि कितने रेट से जो ये चेंज हो रहा है, कि आपने पहले सबसे पहले डिफरेंस को मेजर किया, फिर प्रोपोर्शनल ब्लॉक से आपने डिफरेंस निकाला, इंटीग्रल ब्लॉक से आपने आउटपुट को जनरेट कर दिया, और डेरिवेटिव ब्लॉक ये देखेगा कि ये जो रेट ऑफ चेंज है ये इसके अंदर सही चल रहा है नहीं चल रहा है, कि आपने जो प्रोपोर्शनल ब्लॉक और इंटीग्रल ब्लॉक से काम किया था कि आपको इतनी तेजी से बढ़ना चाहिए, आप बढ़ रहे हो नहीं बढ़ रहे हो, इतनी तेजी से डाउन आना चाहिए, आ रहे हो नहीं आ रहे हो, तो वो डेरिवेटिव ब्लॉक के अंदर काम होगा। तो P I D proportional integral derivative, ये तीनों चीजें आपस में मिलती हैं, फिर आप एक फिक्स पॉइंट को अचीव कर पाते हो। अब इसका मैं आपको ब्लॉक डायग्राम की सहायता से बताता हूं कि ये कैसे काम करता है। देखिए, सबसे पहले आप एक सेट पॉइंट रखते हो। इस सेट पॉइंट के अंदर आपको अचीव करने के लिए प्रोपोर्शनल, इंटीग्रल, डेरिवेटिव तीनों चीज़ों की जरूरत पड़ती है। आपका जो सेट पॉइंट सबसे पहले प्रोपोर्शनल ब्लॉक के अंदर जाता है। प्रोपोर्शनल ब्लॉक जो है कंट्रोल सिग्नल की सहायता से डिफरेंस निकालता है कि आपकी जो प्रेजेंट वैल्यू है, मान लीजिए आपका प्रेजेंट टेम्परेचर चालीस है और अचीव करना कितना तेरह सौ, तो दोनों का डिफरेंस निकालेगा। इस डिफरेंस से इंटीग्रल जो सिग्नल है वो एक आउटपुट सिग्नल को जनरेट करेगा। अगर आपका डिफरेंस ज़्यादा होगा तो वो फुल पावर के साथ ऑन करेगा, सिग्नल को निकालेगा। अगर आपका आउटपुट कम होगा, डिफरेंस कम होगा, तो आपकी जो आउटपुट की पावर है वो कम रहने वाली है। डेरिवेटिव ब्लॉक इस सारे सिस्टम को मॉनिटर करेगा कि जो आपकी प्रोसेस चल रही है ये with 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 respect to time सही है या नहीं है, कि जितने टाइम में अचीवमेंट होनी चाहिए थी, जो आपने पैरामीटर सेट किए हैं उसके हिसाब से हो रही है नहीं हो रही है। तो इस तरीके से आपको एक फिक्स आउटपुट सिग्नल जो है PID प्रोपोर्शनल इंटीग्रल डेरिवेटिव की सहायता से करके दे देगा। अब ये जो आउटपुट सिग्नल है, ये आउटपुट सिग्नल आपका कोई एनालॉग सिग्नल हो सकता है वोल्टेज या करंट की फॉर्म में, या आपको पीडब्ल्यूएम सिग्नल मिल सकते हैं आउटपुट के अंदर। तो PID कंट्रोल जो आप कर सक PID control से जो आपको आउटपुट मिल सकती है वो डिफरेंट डिफरेंट सिग्नल की फॉर्म में मिल सकती है। उनसे फिर आप अपने डिवाइस कंट्रोल करके आगे जो फर्दर है सेट पॉइंट को अचीव कर सकते हो। तो ये था सारा कुछ PID के बारे में कि क्या होता है, कहाँ पे लगाते हैं। नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे इसकी पैरामीटर सेटिंग करते हैं, कैसे पैरामीटर सेटिंग कंट्रोलर के अंदर करते हैं और पीएलसी के अंदर अगर PID कंट्रोल करना है तो कैसे करते हैं। अगर आप ये इन सारी चीजें और इन डेप्थ नॉलेज को बढ़ाना चाहते हो तो हमारा ऑनलाइन कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। मात्र साढ़े तीन हजार के अंदर पीएलसी, वीएफडी, एचएमआई आपको मिल जाती है, उससे आप अपनी नॉलेज को और ज़्यादा इनहांस कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you.